थोड़ा सा क्या कहते हैं जो हम लोग सोच के रखे थे कि जो मार्जन हम लोगों को लाना था उसमें सेंदमारी हुई कही न उनकी पार्टी के वज़े से हम जीते हैं उनकी पार्टी के कारण हम जीते हैं बहुत लोग ऐसे बोल रहते हैं कि उनकी पार्टी के वज़े से उनके जवाब बल्ले से ही देना चाहिए, तो जब मेरे उस पे सवाल उठहे तो जवाब हमने चुनाओ में दिया, और ये जरूर है, हमने पहले भी बोला है कि मेरे गिरवांसर्ज कभी भी तेजस्वी जी से नहीं थे, मेरे गिरवांसर्ज उन से थे, उन चम्चो से थे जो उनके आसपास मंडराते रहते हैं और उनको दिख भ्रमित करते रहते हैं एक होता है धूंगी समाजवाद जो लोगों को लडाने का काम करता है और एक होता है प्रॉपर समाजवाद जो सबको साथ लेकर के चलने की बात करता है तो हमको लगा था है ये ढोंगी समाजवाद से बाहर निकल चुके है, हिंदू-मुस्लिम लडाने की बात हो जाती है, बैकवर्ड-फॉर्वर्ड की बाते हो जाती है, A to Z कहां गया, गायब हो गया, विलुप्त हो गया, किसी को पता ही नहीं चाहिए, उसको उस पे पहल होनी है, आपके अपने सपनों का आश्याना, तो मेरे साथ है बिधायक चेतन अनंद, आप तो लोकसभाद चुनाओ के बाद बिधान सभा चुनाओ की ही तेयारी है, और लोकसभाद चुनाओ में भी काफी अहम भुमिका इन्हों निभाई थी, क्योंकि इनकी माता लवली है तो चुनावती तो होती है, ऐसा कोई मतलब स्वभाविक होता है ये तो, लेकिन हम ये जरूर कहेंगे कि इस डे वन से ही, अब मार्जन बचाने की लड़ाई हो गई थी, और मार्जन जो है हम लोग बचाते बचाते बचा लिये, यह जरूर था कि हम लोग को यह हम लोग सुनश्चित है आप भी छेतर में आया आप भी छेतर में ब्रह्मन किये थे यह सुनश्चित था कि जीत तो पक्की है हाँ थोड़ा सा क्या कहते हैं जो हम लोग सोच के रखे थे कि जो मार्जन हम लोगों को लाना था उसमें सेंधमार हुई कहीं न कहीं और उसका थोड़ा साम लोगों को जो है मार्जन में घटावती भी दिखाई दिया लेकिन जीत सुनिश्चत थी और साथ हम यह कहेंगे कि आपको याद होगा कि यह मेरे लिए भी दुगुना चैलेंज इसलिए भी था क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत सार कि उनकी पार्टी के वज़े से उनके टिकेट देने के वज़े से चेतन आनंद जीते हैं लेकिन और हमको यह प्रूफ भी करना था कहीं ना कहीं हमारे मन में यह था कि देखें कि 20 साल से शिभर के सरजमीन पर शिभर विधान सभा में आरजेडी ने अपना पर्चम नहीं ल कि जो उसमें आता है डिस्ट्रिक्ट में आता है वो निकल करके आया था कि हम लोगों ने जो है संजे गुपता जी को बेलसंड से दिलवाया था और खुद हम जो है शिभर से लड़े थे और इस बार जो है चुनाव ने यह प्रूफ कर दिया कि चेतन आनंद जब लड़े हम जब लड़े थे तो 73,000 वोट हमको प्राप्त हुए और जब लबली आनंद जी लड़ी तो हमको 83,000 वोट प्राप्त हुए तो यह दिखाते है कि आनंद फैक्टर जो है आनंद मोहन जी वाला जो फैक्टर है वो बहुत काम करता है और हमको किसी को अब जवाब देने की जवाब चुनाओ आता है देखे बात ही होती है कि हम लोग सुनते आये हैं कि जब किसी बैट्समेन का फॉर्म जो है हो जाता है थोड़ा सा खराब तो लोग कहते हैं कि नहीं जवाब जो है वो बल्ले से ही देना चाहिए तो जब मेरे उस पे सवाल उठे तो जवाब हमने मेरे चुनाओं में दिया। न थी न रहेगी तो वो गिरवान से थे और रहेंगे अब इतों नीट परिक्षा में एक बड़ा मामला सामने आया है तेजसु यादो के आप सचीव के रिस्तदार उसका मास्टर माइड निकला है और जेडियू ने अज सवाल भी उठाया है कि भाई तेजसु यादो सभाई दे जवाब दे कि आपके आप सचीव का रिस्तदार नीट का मास्टर माइड क्यों है अब वही तो कह रहा है कि अल्टिमेटली आपको सारे सुत्रधार जो है वो उधर से इसलिए दिखते है कि यह जो बोगस लोग है आसपास जो उनको घिरे हुए है potential बहुत था यह हमको कहने में कोई वो नहीं है कोई गुरेज नहीं है लेकिन potential जो है वो आसपास के लोग जो है जो उधर लॉबी बना रखे हैं नेता को उस अपने चंगूल से बाहर नहीं निकलने देता है गरबड़ी वहां पर है और अभी जो नीट वाला भी परक्षा यह मेरी बातों को सिद्ध करता है यह बताता है कि हम सही बोल रहे हैं और यह आप किसी भी बड़े लीडर से लोगों से घिरे हैं आपका काना बिलकुल गलत लोगों से घिरे हुए है पार्टी में senior लीडरों को मान समान नहीं मिल रहा है हाँ पार्टी में जो है A to Z का फॉर्मूला जो है वो बोकस बनके रह गया है आज के डेट में यह पार्टी जो है आपको M.Y के उस पर भी नहीं नहीं बैठ रही है क्योंकि आज आप देख लीजिए मुस्लिम भी नाराज हैं तो यह जो गिरावट आई है यह उन लोगों के वज़े यह जो उनको घेर करके बैठ आज अगर हम यह कह रहे कि पोटेंशल बहुत था से बात को समझ हीए पोटेंशल बहुत था लेकिन उस पोटेंशल को अगर किसी ने हमपर किया तो उनके आसपास के लोगों किया है जो लगातार इस चुनाओं में भी आपने देखा कि ठाकरों के उपर गलत बयान बाजी की गई उस से पहले वाले चुनाओं में 2020 वाले चुनाओं में आपको याद होगा बाबु साहभ पीछे और आगे और कौन कौन से बात उठाई गई थी तो ये speech कौन तयार कर रहा है ये उनके लिख कौन रहा है उनके उसमें जहन में ये बाते कौन डाल रहा है और फिर वही व्यक्ति जो जहन में बाते डाल रहा है वो राजसभा में जाकर ठाकुर का कुवां एपिसोड करवाता है तो ये पूरा जो है कांड आप मान के चलिए कि एक व्यक्ति के वज़े से पूरा गरबड़ा रहा है पूरा मैटर गरबड़ा रहा है और अगर ये लोग एक एक नहीं बलकि दो-तीन व्यक्तियों के वज़े से ये मैटर गरबड़ा रहा है और उन दो-तीन लोगों को जब त करेंगे तब तक इनका पोटेंशल जो है वो क्वेश्चन मार्क में है जितने के बाद आपको लग रहा है कि आपका फैसला सही था आर्जडी के छोड़ने का नितिश कुमार की सरकार को बचाने का देखिए मेरा फैसला बिहार के हित में था और और सबको याद है कि 2005 से पहले क्या था बिहार और 2005 के बाद क्या आज हम लोग किधर कितना सांस ले पा रहे हैं piace हम लोग को बाहर जाकर के पढ़ाई करना पड़ा 2005 से पहले क्यों वह सेफ्टी रीजन और बहुत सारे ऐसे रीजन थे जो बिहार को जंगल राज बोला जाता त तो ऐसे नहीं बोला जाता था, उसके पीछे कारण था, और 2005 के बाद जो सुधार होना शुरू हुआ, तो आप continuously सुधार होते जा रहे हैं, और जब तक हमारे गारजन नितीश कुमार जी बिहार के जो CM है वो रहेंगे, हमको यह लगता है कि बिहार प्रगती ही करेगा. तो आप जिस जंगलराज की चर्चा कर रहे हैं कि आपको बाहर जाके पढ़ाई करनी पड़ी, उसी जंगलराज के नेता के साथ तो आप भी गए ना भाई, चुनाओ जीते लड़े, नहीं तो आप यह बताईए ना, कि हमको तो लगा था कि पोटेंशल है, हमको यह लगा था हमको लगा था A to Z की बाते हो रही है, तो मतलब इसके पीछे कोई कारण होगा, हमको लगा था कि बदलाओ आ गया है उस पूरे पार्टी में, उस पूरे सिस्टम में, जो एक होता है धोंगी समाजवाद, जो लोगों को लड़ाने का काम करता है, और एक होता है प्रॉपर स समाजवाद, जो सब को साथ ले करके चलने की बात करता है, तो हमको लगा था यह धोंगी समाजवाद से बाहर निकल चुके हैं, अब प्रॉपर समाजवाद की ओर जा रहे हैं, और हम समाजवादी विचारधारा के लोग हैं, हमारे पढ़ाई भी वेलम बोई स्कूल जैसे बड़े स्कूल से हुआ है, तो हम लोग के जहन में समाजवाद हैं, तो हम लोगों ने सोचा कि यह जो अब बदलाव आ रहा है, तेजस्वी जी शायद कोई बदलाव करेंगे, कहीं नई दिशा में ले जाएंगे, लेकिन आज के डेट में देखिए, वही पर बात अटक ज हो जाती है, बैकवर्ड फॉरवर्ड की बाते हो जाती है, A to Z कहां गया, गायब हो गया, विलुप्त हो गया, किसी को पता ही नहीं है, आज के डेट में देखिए, वापस वही स्क्वेर वन पे आ गया है, लोग सभा चुनाव में आप आपके पिता ने, आपकी माता ने, आपको याद होगा कि यह मुद्द तब से उठाया गया है, जब आनिंग मोहन जी जेल से बाहर निकले थे, और उन्होंने पहले ही बोला था कि माता सीता का मंदिर का निर्वान कैसे होगा, उस मुहीम में, जैसी आराम का नारा भी लगाया गया था, तो वो जो है, वो उसी टाम से हम लोगों का मुद्द ही, हम लोग को ये परवा नहीं थी, कि हम किसके साथ है, कौन क्या है, किस की mentality कैसी है, कौन क्या करेगा, नहीं करेगा, हमारी एक mentality सीधा थी, कि ये, मिदलांचल के लिए ज़रूरी है, और एक तरीके से अगर एक भवे मंदिर, आयोधिया मे बन सकता है राम जी का तो सीता महिया का भी मंदिर बनना बहुत जरूरी है यह हम लोग को का जो है थिंकिंग था और आज भी रहेगा उसमें आपको याद होगा कि मानिनिय मुखमंतरी जी ने उसमें लगभग 140 करोड कुछ सैंक्शन करवाए लेकिन हमारा यह थिंकिंग हम य लेकिन उसको जगह पर पहुंचने के लिए केंद्र को जो है आना पड़ेगा सयोग करना पड़ेगा और इसके लिए हम लोग मानिनिय प्रदान मंतरी जी से भी मिलने का काम करेंगे हमने तो पूरा प्लान बना रखा है कि नहीं होगा तो वहां से जो है पुनोरधाम का इसको आप कीजिया अप माता सिता के लिए लड़ेंगे लेकिन बिहार के किसी भी ठाकूर को केंद्रिय मंत्र मंडल में जगह नहीं मिली है नहीं देखे यह तो यह समिक्षा होनी चाहिए इस पर आप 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 सही बात बोल रहा है और किसी ना किसी को तो जगह देना चाह तो उधर एक समाज की मांग रहती है, उमीद रहती है, तो उसको जो है उसको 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 पहल होनी चाहिए, कैसे होगी, क्या होगी, कौन होगा, ये सबब उनके उपर छोड़ दिया जाए, जगा मिलनी चाहिए. तब सुन है ते चेतान अनंद को जो कह रहे हैं कि ठाकूर समाज ने भी लोकसवाचिनाओं में इंडिये का दिल खुल कर साथ दिया है, इसलिए मंत्रिमंडल में ठाकूर समाज को भी जगा मिलनी चाहिए.